नमस्कार दोस्तों स्वागत आपका मिस्टर आटो हब की गौर फ्रेश वीडियो में तभी आप फ्रेम में देख रहे हैं यह सेवन सीटर कार केरंस किया के तरफ से आने वाली है केरंस कारी जिसमें आपको सेवन सीटर की सिटिंग मिल जाती है सिक्सीटर में भी एवेलेबल पड़ेगा साले 16 लाक रुपए का अंडोड लखनो में तो अभी हम लोग बात करते हैं कि आपको प्रेस्टीज में 16 लाक अप जब आप देते हैं तो क्या कुछ मिलता है कौन से ऐसे फीचर से क्या इसमें कमफर्ट आपको मिलेगा 16 लाक वाला क्या इसमें आपको प्रीमि तो वीडियो को शुरुआत करते हैं सबसे पहले इसके की से तो कुछ ऐसी की आपको मिल जाने वाली है जिसमें आपको लॉक अनलॉक होल्ड फर बूर्ट ओपनिंग का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा पीछे की आपको इसमें मिलती है अब बात करते हैं कार की तो कार के परफाइल तो चलिए बात शुरू करते हैं यहां पर आपको डियारेल मिल जाती है यहां पर आपको पार्किंग लैट मिल जाएगी रिफ्लेक्टर है यहां पर इंडिकेटर देखने को मिल जाएगा कि दाकि ग्लॉसी बलैक का यूज यहां पर काफ़ी अच्छे से करा गया है आप पूरी ग्रिल पर देख सकते हैं यूसी बलैक का यूज फ्रंट में कर आगया है नीचे रेडियेटर ग्रिल पर आएगे तो यहां पर को भी ब्हुश कर नॉर्मल से रॉ ब्लैक एंड सैटिन सिल्वर का यूस करा गया है फॉग लैप आपको इस विरिंड में नहीं मिलती है कि या की बैजिंग फ्रंट में देखने को मिल जाएगी एंड कार की जो चौड़ा ही है वो फ्रंट से आप देखे सकते हैं कितनी बेहतरी लगती है बाकी आपको 205 बैपैसेट और 16 इंचेस का स्टील रिम मिलता है जिसमें आपको फुल वील कवर्स प्रोवाइड किये जाते हैं और फ्रंट में भी डिस्ट ब्रेक और जब आप रियर में आएंगे तो यहां पे भी आपको डिस्ट ब्रेक्स प्रोवाइड कर दी जाती है यह इस नहीं फूल्ट अपको हाथ से करना पड़ेगा रूफ में रिखते हैं तो यहां पर आपको रूफ रिखने को मिलेंगी अब कार के बात कर लिए तो इंटियर में फीचर स्कार पे अच्छे दिए गया हैं अब लोगं बात कर दो हैं यहां पे आप देख सकते हैं तो यह पट्टी दी जाती है जो कि इसमें ब्लैक कलर की है बागी आपर वेरेंस में जाएंगे तो यह एक बॉडी कलर में ही देखने को आपको मिल जाएगी चलते हैं कार के बैक प्रोफाइल में यहां पर चेक आउट कर सकते हैं आपको प्रोवाइट कर दिया गया है इसका रिवर् इसका बूट से काउट कर सकते हैं इस तरीके से आपको केवल इतना छुट्टू सा बूट स्पीस देखने को मिलेगा यहां पर टूल के प्रोवाइट हो जाती है यहां पर भी आप एक दो छोटे बैक्स रख सकते हैं बाकि जब आपको इसका स्पेर विल निकालना होगा त अब्श आपके अजुक रहता है जब आपके थर्ड रो भी आप रहती है थर्ड रो आपके 50-50 स्कृट में प्रोवाइट हो जाती है अभी कार में अधर में देखाऊँगा कि मलब कीदी स्पेस हमें आप पर मिलने वाली है फिलाहाल इसका बंपर आप चेकाउट कर सकती ज अंदर चलके कि हमें स्पेस कितना मिलता है कि यह कार अपने कंफर्ट के लिए भी जानी जाती है तो उपन करते हैं लोग कार पहले कार को लिए कार हमारी ऑनलॉक हो चुकी है तो सबसे बहुत काफी मैसिव है दोर कितना ही मैसिव आपको इसमें प्रोवाइड करा गया है यह आपको प्रोवाइड करा गया है जाएगा सब्सक्राइब कर दिया जाते हैं यहां पर मिल जाने वाली है यहां आपको मिलती है मिलता है सेंटर में आपको आम रेज्व प्रोवाइड कर दिया जाता है काफी अच्छा देशा देशाती कितना बड़ी यूज करा गया है आइसो फिक्स चैल सीड़ कर दी गई है यहां आपको मिल जाता है एसी के फैन को कंट्रोल करने के लिए नॉब नीच्छे आपको य सब्सक्राइब कर दिया गया है चलिए बैट के दिखा दिते हैं कि में कितना स्पेस मिलने वाला है देख सकते हैं कितना ही यार्दा मुझे आप पर लेग रूम मिल ला है थाय सपोर्ट भी कार में काफी अच्छा है एंड इस सीड को मैं वापस अपने पोजिशन में कर दे कर सकते हैं मलब अपने अपने कर लिए अब चलते हैं सेकंड रो में मतलब की करते हैं ताकि 40 पर सेंट करनी पड़ी हमें पर रूब करा डोर यहां पर प्रोवाइड करा गया है बटन जैसे अब इस ब्रेक्राइब तो शीध्र ठंबल डान हो जाती आप आराम से तो यहाँ पर एंटर कर सकते हैं तो तो इसका थोड़ा-बहुत कम है तो मैं यहाँ पर कर सकता हूं मगर यहां पर थाय सेपूर्ट की थोड़ी कमी है बाकि फीचर्स ही कमी नहीं है चार्जिंग देगे हैं वाटर लखने के लिए स्पेस हमें या पर मिल जाती है सीट विल भी मिल जाता हमाई सेफ्टी के लिए बाकि कार में और अवर आल आपको सिक्सेयर वैक्स म की इसने को मिलते हैं चैनल को सिट में लगा रहेंगे यह हो कि हमारा सब्सक्राइब को मिल जाएगा इसमें पैथाली सो चालिएम विद्मिलती है 1-800 म. मिल जाने वाला है तो यहां से हम उपन करते हैं तो दोर को आपके बच्छे काउट कर सकते हैं कितने प्रोवाइट करा गिया है यहां आपको मिलते हैं दो वाटर होल्डर स्पेस अमरेला होल्डर और फोड़ विंडो कंट्रोल मिल जाएंगे अभर यंगे करने के लिए बटन प्रोवाइट करा गया है लॉक अनलोक बटन देखने को मिल जाएगा अपको यहां पर सीड मिल जाता है बाकि लेदराइज सीट तो मैंने आपको बताई दिया है कि इसमें मिलने वाली है थीम के क आपको अमेट के कंट्रोज देखने को मिल जाएंगे ओपें करते हैं अन करते हैं हम लोग उसका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिल जाने वाला है काफी बेटरीन साब को यहां पर प्रोवाइट होता है लाइट आ रहे तो उतना सहीज सिशायद ना दिख पा रहा हूं मैं द अब दिजल कार इस आपको यहां पर मिल जाने वाला है कि बेटरी चली कि तरीके से यहां पर डिजाइन करे गए हैं आपको इस वीरिंट में नहीं मिलता है बाकी बात करें तो यहां पर 12 बोल का पावर सब्सक्राइब देखने को मिल जाएगा USB-C चार्जिंग, USB, मल्टिमीडिया से कनिक्ट करने के लिए आई यहां पर आपको वार्निंग्स मिल जाती है यहां पर आपको वार्निंग्स मिल जाती है तो यहां पर आपको वार्निंग्स मिल जाता है जिसके नीचे भी आपको काफी ज़्यादा है दो कपोड़र स्पेस है कंफर्ट के मामने होँए कार एक नंबर है फीचर्स बिसमें जो भी नेसेसरी है वह सारे इसमें प्रवाइड कर दिये गये हैं तो मैं कहूंगा कि कार में फीचर्स और कंफर्ट दोनों अच्छा मिल जाता है बिल्ट क्वाल्टी और थोड़ी इन्हेंस हो जाती तो कार नंबर एक हो जाती इनवा कि टक्कर के कार अभी भी है तो उपर साइड में इंसुलेशन देखने को मिल जाएगा यहां पर मिलता है आपको फंद्रासु सीसी का टर्वो चार्ट डीजल इंजन पर इसमें आपको मिल जाएगा एक सु तेरह भी एश्पी की पावर एंड़ाइस वनेम का टॉर्प इतनी बड़ी गाली के लिए इत कमफर्ट के मामलें में गाड़ी एक नंबर है फीचर भी काफी अच्छे हैं बाकि आप चलाएं तो हमें बताएगा कि आपको यह गाली कैसी लगती है बाकि रिविव में अगर कोई गलती हुई हो तो प्लीज हमें करके जरूर बताएं बाकि अगर आपको यह वीडियो सब्सक्राइब करें वीडियो को श्यर करें धन्यवाद हमारे यह वीडियो देखने के लिए